Hello friends, welcome to the Ambedkar Shiksha. इसके पहले से हम लोगों ने जो Kharavela का जो हाथीगुम्फा इंस्क्रिप्शन था, उदयगिरी था, उसको हमने एक वीडियो के माध्यम से आप लोग को दिखाया था। तो अभी मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा Kharavela जो ईस्टर्न इंडिया में 185 बीसी में जिन्होंने पूरे भारत के बहुत सारे जगह को कैप्चर किया था अपने स्किल और नॉलेज के माध्यम से, फिर उन्होंने शासन किया था ईस्टर्न इंडिया में। तो उनके बारे में हम देखेंगे। This is also important for the SSB lectureship and other civil services examination. तो उसको देखिएगा आप लोग ध्यान से। यह है Kharavela. तो हम देखेंगे अभी जो Kharavela के बारे में क्या-क्या दिया गया है। तो Kharavela जो थे, the history of Kalinga after the Maurya rule is obscure and it is not known exactly when this country regained its independence. तो म-, कलिंगा का रूल जो हुआ था मौर्य रूल के बाद, तो पता नहीं चला कि एक्चुअली क्या हुआ था उसके बाद। तो हिस्टोरिकल डाटा थोड़ा मतलब मिस्ड है, लेकिन जो हम लोग देखते हैं 185 बीसी में क्या होता है, Kharavela का रूल आ जाता है। ये flood of light is focused upon this dark period of Odisha history with the discovery of Hathigumpha inscription at Udayagiri in Bhubaneswar. Bhubaneswar के उदयगिरी में जो हाथीगुम्फा इंस्क्रिप्शन जो हम लोग को मिलता है, तो उससे पता चलता है कि उड़ीसा के हिस्ट्री में बहुत बड़ा चीज़ जो है Kharavela ने जो यहाँ पे रूल किया है, ईस्टर्न इंडिया को बहुत सारे जगह पे रूल किया है, उसके बारे में हम लोग को पता चलता है। Under his reign Kalinga reach the pinnacle of glory. उसके, उनके रूल के टाइम में, Kharavela के टाइम में बहुत बड़े अचीवमेंट किया था कलिंग ने। और उसके बाद उन्होंने बहुत कुछ इसके मतलब, अ, अलग-अलग स्टेट, अलग-अलग राज्यों को भी उन्होंने अख्तियार किया था, अपने माध्य, अपने अंडर में लाए थे उन्होंने। The facts narrated in the Hathigumpha inscriptions has been amply corrobor-, corroborated by the ex-, ex-, excavations at the Sisupalgarh near Bhubaneswar and through some figures engraved in different caves at Udayagiri. तो हम लोग को इसका उनका इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलता है? उदयगिरी के कुछ केव से मिलता है, जो हम देखते हैं गणेश गुम्फा, रानी गुम्फा है, मैंने आपको देखा है इसके पहले वीडियो में। तो उसके बारे में हम लोग को पता चलता है। शिशुपालगढ़ भुवनेश्वर के पास जो है उसमें भी हम लोग को बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता है, कहाँ पे, मतलब Kharavela के बारे में। The Hathigumpha inscription at Udayagiri hills near Bhubaneswar describes in details about the career and achievements of Kharavela, the mighty ruler of the Mahameghavahana family. Mahameghavahana, अगर तुम आप लोग को सवाल पूछा जाए जो Kharavela थे कौन से फैमिली या कौन से डायनेस्टी थे, आप लोग बोल देना कि Mahameghavahana Dynasty. तो वहाँ पे इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है हम लोग को कहाँ से मिलते हैं, उनका अचीवमेंट, कैरियर, उनके होल कैरियर डिटेल्स मिलते हैं कहाँ पे, उदयगिरी में, जहाँ पे क्या है हाथीगुम्फा इंस्क्रिप्शन है। वो इंस्क्रिप्शन जो है वो 17 लाइन में लिखा हुआ है, इसको भी मैंने आप लोग को पहले वीडियो में बताया है। ये देखिए, ये थे Kharavela, इनका वो जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे हम लोग को बहुत देखने को मिलता है। ये हाथीगुम्फा इंस्क्रिप्शन मैंने पहले वीडियो में इसका लाइव दिखाया आप लोग को, वीडियो भी दिखाया है आपको, और ये, ये इससे हम लोग को पता चलता है। तो फिर हम नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट हम लोग देखो, ये, ये जो है ये है हाथीगुम्फा इंस्क्रिप्शंस के पास जो है मतलब केव्स है, तो उसके बारे में हम लोग को पता चलता है। This is also gives us most important information about the queen of the Kharavela, Kharavela's reign. राजा के टाइम में जो क्वीन थे उनका ये महल है, इस सबको मैंने आपको बताया था। तो हम नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्या दिया हुआ है। तो इसमें हम लोग को पता चलता है द मघ द महामेघ वाहनस, महामेघ वाहन के बारे में पता करेंगे। The Hathigumpha inscription mentions that Kharavela belong to the Mahameghavahana family of the Chedi clan. Chedi वंश से महामेघवाहन डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं कौन? महा Kharavela. इसके बारे में कौन बताता है? Hathigumpha inscriptions. The Chedis were originally ruling in the Madhya Desha और Magadha and it has been suggested that a branch of this family of the hoary ambiguity came to Kalinga and establish its sway over it. इसे बताया गया है कि जो चेदी रूलिंग है, चेदी जो डायनेस्टी है, क्लान है, ये कब हम लोग को देखने को मिलते हैं? ये हम लोग को देखने को मिलते हैं मध्य देश में। वहाँ से आ जाते हैं कहाँ को? कलिंग। यहाँ पे आकर रहने लगते हैं, फिर यहाँ के लोगों को शासन करने लगते हैं। We don't know why they migrated to Kalinga, but from the Hathigumpha inscription it becomes apparent that Kharavela was the third member of the Kalingan Chedis. तो इसमें हाथीगुम्फा इंस्क्रिप्शन नहीं बताता कि उन्होंने क्यों आए थे उड़ीसा को, क्यों उन्होंने यहाँ पे शासन किया, लेकिन एक चीज़ बताता है कि Kharavela जो है वो चेदी क्लान के मतलब ती-, तीसरे राजा थे, the third member of the Kalinga Chedis, Kalinga Chedis के थर्ड मेंबर थे वो। Kharavela introduced as the Arena Maharaja Ajena Mahamegha Vahana and the Chetaraja Bhasavadhena Dhanena. तो ये सब क्या है, इनको इंट्रोड्यूस किया जाता जब देखना आ-, आगे ज़माने में जब क्या होता था, राजा महाराजा आते थे उनको बहुत सारे टाइटल में बुलाया जाता, राजा राजा महाराजा क्या जैसे बुलाया जाता उन लोग को, कलिंगाधिपति भी बुलाया जाता कलिंग को। तो इसके बारे में क्या हुआ था, मतलब उस टाइम में भी जब Kharavela थे उनको बुलाया जाता। Each part of the expression has admitted of controversies, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे कंट्रोवर्सी में भी है। The latest view in the regard is that Cheta Raja was the father of Kharavela. तो एक चीज़ हम लोग को पता चलता है, चेता राजा थे वो क्या Kharavela के पापा थे। तो Kharavela the son of the Cheta Raja was the third ruler Magadha Mahameghavahana dynasty also known as Kalinga Rajavansha. तो Kharavela जैसे वो सन थे किसके, चे-, चेता राजा के थे। तो वो क्या रूलर जो थे तीन नंबर रूलर थे कहाँ के, आ, मतलब, आ, कलिंग के और, आ, जो चेत, चे, चे, चेता क्लान था उसके। The Hathigumpha inscription precisely record his career and achievements of the thirteen years of his reign. तो उनके तेरह साल का उम्र में उन्होंने ते-, तेरह साल में जितना भी रूलिंग किया, जो भी अचीवमेंट था, जो भी उनका, आ, मतलब कैरियर था, उसके बारे में जो हाथीगुम्फा इंस्क्रिप्शन है वो हमें डिटेल देता है। अभी आप लोग देखिएगा मतलब Kharavela का जो कैरियर और अचीवमेंट था उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। The career and achievements of Kharavela has gone through two phases. जो, अ, Kharavela का जो कैरियर था, अचीवमेंट था, उसको दो, अ, तरह का हम लोग डिवाइड किया है। His career and, uh, Prince, एक था कैरियर एंड प्रिंस, सेकंड था his career and achievement as a ruler. जब रूलर बने उनके उस टाइम पे उनका अचीवमेंट क्या था। The career as a prince क्या हुआ है, the inscription opens with a salutation to the Jain saints and the gives us some ideas about the childhood and the boyhood of Kharavela before accession to the throne. जब उन्होंने राजा नहीं बने थे, जब उन्होंने मतलब थ्रोन पे नहीं बैठे थे, उसके बारे में कुछ उनका बचपना, उनके चाइल्डहुड के बारे में क्या होता है, इंस्क्रिप्शन बताता है। It is said that he was born with auspicious physical marks and the noble qualities which were indicative of his future greatness as ruler. तो उनका जो अच्छा मतलब फिजिकल मार्क्स, मतलब जो बॉडी शॉडी बनाए थे उन्होंने, और qualities, noble qualities, honesty, behaviour उनका जो था वो बताता था कि वो आगे जाकर क्या बनेंगे, किंग बनेंगे। Till the fifteenth year he spend his time in different types of sports and games. पंद्रह साल तक उन्होंने क्या किया था, अलग-अलग, अ, जो, अ, गेम्स थे उसको खेलते थे, उसमें उन्होंने एफिशिएंट हासिल किया था। During this period he also acquired knowledge in different branches of learning which were essential for discharging royal duty, such as writing or correspondence, finance, currency, arithmetic and the law. ये सब जो चीज़ें थी उन्होंने पढ़ा था, आगे जाकर उन्होंने इसको यूटिलाइज किया और भारत के पूर्व हिस्से को उन्होंने बहुत सारे जगह को उन्होंने क्या किया, अख्तियार किया अपने अंडर में। As a prince Kharavela underwent training in the art of warfare, music and dance and religion. As a prince उनको वो क्या करते थे, उनके अंडर में सब कुछ होता था। In the fifteenth year he became the crown prince and started probation in the practical field of administration. जब उनको पंद्रह साल हुआ, पंद्रह साल में उन्होंने क्या किया, मतलब यहाँ के राजा बन गए, तो उनको प्रिंस बना दिया गया। At the age of 24 he was crowned king by assuming the title Kalingadhipati and gave his subjects and sound administration. इससे आपको सवाल पूछा जा सकता है कि जब उनको क्या हुआ था, 24 ईयर हुआ था, तब क्या हुआ था। 24 ईयर में उनको कलिंगाधिपति बोला गया था, कलिंग के अधिपति बोल के बोला गया था। अभी हम लोग देखेंगे his career and achievement as a ruler. After giving a description of his yearly life up to 24 year, the Hathigumpha inscription record the events of his 13 year reign chronologically. तो तेरह साल के उम-, मतलब तेरह साल जो उन्होंने रूल किया था उसके रूल के बारे में Hathigumpha inscription A to Z क्या करता है, तेरह साल का पूरा हर एक लाइन में आप लोग को एक्सप्लेन करके दिखाता है। रिनोवेशन ऑफ हिज कैपिटल, कब उन्होंने उनके कैपिटल को रिनोवेशन किया। तो in this first regnal year he involved himself the renovation work by repairing the gates and the buildings of his capital Kalinganagara, which had been destroyed by a furious cyclone. आप सबको पता है उड़ीसा जो है ये क्या कोस्टल एरिया है। यहाँ पे कलिंग नगर जो है, कलिंग नगर पे क्या हुआ था, साइक्लोन से उनका जो कैपिटल था, राजधानी जो था, वो डिस्ट्रॉय हो गया था। फिर जब उन्होंने, उन्होंने जब राजा बने पहले ईयर में उन्होंने क्या किया, उसका कंस्ट्रक्शन रिकंस्ट्रक्शन कार्य जो था उन्होंने स्टार्ट किया। He employed a people to dig a deep lake and create beautiful gardens. तो उन लोगों को काम में लगाए, बोले कि तो आप लेक बनाओ, आप लोग ब्यूटीफुल गार्डन बनाओ। This repairs and some other public works in the same year cost him 35 lakhs of coins from the royal exchequer. तो उन्होंने क्या किया, उसके लिए उन्होंने 35 लाख के कॉइन को उन्होंने खर्च किया था उस टाइम पे।
This fact has been applied corroborated to the exca-, excavated Sisupalgarh that brings out the remnants of defensive ramparts, gateways, high roads etcetera. ये सब बारे में शिशुपालगढ़ में भी हम लोग को क्या होता है, बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता है। आप सबको पता है उन्होंने, अ, जो सातवाहन किंग है उनके अगेंस्ट में उन्होंने लड़ा था। Kharavela possessed a large army consisting of infantry, cavalry, elephant force and the chariots. ये सब उनका सैन्य वाहिनी था जिसको उन्होंने उसके अगेंस्ट में लड़ा था। Having made adequate preparation, he undertook expedition against the powerful Satavahana king Satakarni I in the second year of his rule. तो उन्होंने क्या किया था, मतलब प्रिपरेशन किया था किसके अगेंस्ट में, सातवाहन किंग सातकर्णी वन के अगेंस्ट में, उनका जब सेकेंड ईयर रूल चल रहा था। Satakarni one was ruling over a vast empire comprising northern part of the modern Maharashtra, western part of modern Madhya Pradesh and Andhra region. ये सब एरिया में क्या सातकर्णी वन का रूल था। Kharavela's army advanced up to the Krishna river and besieged the city of Rishika Nagara, which was obviously situated within the Satavahana territory. जो पहले क्या था, Kharavela उनका, Kharavela जो थे उनके आर्मी को लेकर उन्हें, उन्होंने क्या किया, ऋषिका नगर में उन्होंने अख्तियार कर लिया, वहाँ पे पहुँच गए। देखो पहले ईयर में, अ, Kharavela ने क्या किया, पहले ईयर में उन्होंने कैपिटल को सजाड़ा। सेकेंड ईयर में उन्होंने क्या किया, सातवाहन किंग पर मतलब अटैक किया, मतलब उन-, उसको मतलब एक्सपीडिशन किया उन्होंने। After the southern, southern campaign Kharavela provided entertainment to his subjects in the third year. Third year में उन्होंने एंजॉयमेंट किया। Kalinga Nagari, the capital of the Kharavela, was overwhelmed with joy and jubilation in the his third regnal year. वहाँ पे जो लोग थे कलिंगा नगरी पे, वो खुश हो गए कि उनका जो किंग है वो आ रहे एक्सपीडिशन करके साउथ से। Kharavela was proficient in all arts of music and dance. उनको डांस और म्यूजिक सब में उनको आता था। He organized various performances where dance and music both vocal and the instrumental took place. तो सब आता था उनको। He also arranged ceremonial and the social gatherings in which feast and the merry making etcetera for the entertainment of his subject. अपने एंटरटेनमेंट को उन्होंने ये सब किया था। इसमें देखो उन्होंने सदर्न कैंपेन में क्या किया, फिर और एक बार उन्होंने, आ, से, जब फोर्थ रेगनल ईयर आ गया तो वहाँ पे उन्होंने फिर और एक बार डेकान में उन्होंने एक्सपीडिशन किया। Kharavela mobilized his army and marched towards the Deccan again. The territory of the Rathikas and the Bhojakas lying respectively to the south and north of Nasik region were conquered. तो उन्होंने क्या किया था, रथिकास एंड भोजक, अ, भोजक के कुछ एरिया को उन्होंने क्या किया था, साउथ और नॉर्थ में उन्होंने कंकर्ड किया था। The Rathikas and Bhojakas paid homage and the booty to Kharavela. उन्होंने कुछ दिया था मतलब किसको, Kharavela को। और एक बार बताया गया कि जो Kharavela थे, extension of canal from the Tansulia to Kalinga Nagari, Tansulia से कल-, कलिंगा नगरी तक उन्होंने क्या किया था, जो कैनाल था उसको बढ़ाया था उन्होंने। The role of Kharavela as benevolent king is reflected in the fifth year of his reign. In this year Kharavela extended the canal from the Tansulia road up to the Kalinga Nagari. जब वो क्या कर रहे थे, फिफ्थ ईयर रेगनल ईयर में थे, उन्होंने क्या किया, तानसुलिया से लेकर कलिंगा नगरी तक क्या किया, कैनाल उन्होंने बनाया। This canal was excavated 300 और 103 years before by King Nanda for the purpose of irrigation. तो इसके पहले से हम उसके इतिहास को जाएंगे उस कैनाल पे, तो तीन सौ और 103 साल पहले क्या हुआ था, वो जो किंग थे नंदा किंग, उन्होंने क्या किया था, इसको इरिगेशन करने का पॉलिसी बनाया था। अभी हम देखेंगे रेमिटेंस ऑफ टैक्सेस, इसमें क्या हुआ था, in the sixth year of his reign Kharavela did not undertake any war campaign, rather he devoted himself to surface to sorry to the welfare activities of his subject. तो कुछ वेलफेयर एक्टिविटीज करते थे लोगों के लिए। He remitted taxes and benevolence both in urban and rural area of his kingdom. तो उन्होंने अर्बन और रूरल एरिया में क्या किया था, कुछ जो टैक्सेस थे उनको माफ़ किया था। The clearly shows that the treasury of Kharavela was overflowed with wealth. तो हम पता चलता है इससे क्या है, Kharavela बहुत सारे पैसे थे और बहुत सारे वेल्थ थे। As a benevolent ruler he took off his task of remittance taxes to his beloved subjects to in their hearts. तो वो क्या करते थे, बहुत वेलफेयर किंग थे उस टाइम पे, जो Kharavela थे बहुत बड़े वेलफेयर किंग थे। आप लोग को और दो चीज़ याद रखने पड़ेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट। उन्होंने in the seventh year of his rule Kharavela attain the fatherhood. His chief queen known by the name the queen of Vajiraghara gave birth to a son. उन्होंने क्या किया था, को जो वजीरा घर, घर के जो क्वीन थे उन्होंने क्या किया था, आ, का, म, पहला जो थे फादरहुड किसको अटेंड करवाया था, Kharavela को। याद रखिएगा seventh year of his rule में। तो एक्सपीडिशन टू द नॉर्थ, फिर एट ईयर जो हुआ उनका रूल का, तो उन्होंने क्या किया, नॉर्थ में एक्सपीडिशन किया। Kharavela led an expedition to the north and attack the city of Rajgriha. Rajgriha उन्होंने अटैक किया and devastated Gorathagiri which was situated on the Barabara hill of the Gaya district. Gaya district जो कहाँ पे है, बिहार पे है, तो वहाँ पे जो सिचुएटेड था क्या गोरथगिरी, उसको डिवास्टेटेड किया था और अपने अंडर में ले लिया था राजगृह को। पता होगा आपको राजगृह बिहार पे। His triumph at the Rajagriha created terror among the Yavanas who were then in occupation of Mathura, जो मथुरा पे थे। आ, तो इसको देखना, देखना पड़ेगा आप लोग, देख लीजिए थोड़ा। After their success in that region they had a plan to attack Magadha. Hearing the exploits of Kharavela the Yavana king fled away from Mathura. तो इनके सक्सेशन के बाद क्या हुआ था, they had a plan to attack Magadha. Magadha को अटैक करने का उन्होंने प्लान किया था। Hearing the exploits of Kharavela the Yavana king fled away from Mathura. जब सुना किसने, यवना किंग ने सुना कि Kharavela आ रहे हैं, तो वो क्या किया, वो एरिया को छोड़ के चले गए। The Yavana ruler whose name is read doubtfully as a Dimita और Dimata might be Demetrius on the Menander as opined by several scholars. He had collected large booty from that war campaign of north. तो देखने को मिलता है जो हमारा जो नेम है क्या, यवना रूलर कौन थे, दिमित थे या दिमात थे, तो डेमिट्रियस मिनंदर के नाम पे पता चलता है, वो कुछ सेवला मतलब कुछ स्कॉलर है वो बोलते हैं। तो जो नॉर्थ से Kharavela क्या किया, बहुत सारे जो वेल्थ थे उन्होंने लूटा, वहाँ से लेके आए। अभी देखेंगे establishment of the victory palace. In the ninth, ninth year of his rule he build the great victory palace Mahavijaya Prasadam by spending 38 lakh of coins in order to commemorate his victory in the northern campaign. Northern campaign में उन्होंने जितने बाद उन्होंने क्या किया, 38 लाख रुपए कॉइन्स खर्च करके उन्होंने क्या किया, ग्रेट विक्ट्री बनाया, जिसको बोला जाता है ग्रेट विक्ट्री पैलेस को महाविजय प्रसादम बोला जाता है। He had also distributed the wealth gained from exploits among the Brahmins and the Arhats, uh, sorry Arhats of his empire. उनके एम्पायर में जो ब्राह्मण थे, अरहत से, उनको क्या किया उन्होंने, डिस्ट्रीब्यूट किया। क्या जितना वेल्थ उन्होंने क्या किया था, नॉर्थ से लेके आए थे। Northern Indian campaign in the tenth year, Kharavela, who was the embodiment of the principle of politics, diplomacy and the peace, directed the army towards North India for conquest, but the result was obscure. तो वहाँ पे उन्होंने, हम लोग पता है ना, टेंथ ईयर में उन्होंने भी क्या किया था, मतलब अटैक किया था कहाँ पे, नॉर्दर्न इंडिया पे, लेकिन उसका जो डिटेल्स अकाउंट है, रिजल्ट है, उसका कोई मतलब हमको पता नहीं है। अभी हम लोग देखेंगे जो एक्सपेडिशन अगेंस्ट साउदर्न कन्फेडरेसी, जो मिल के तीन जो, अ, डायनेस्टी थे वो जब रूल कर रहे थे साउथ पे, तो उन्होंने उस टाइम पे Kharavela ने उनके इलेवेंथ ईयर में तो अटैक किया था, डिफीट किया था उस कन्फेडरेसी को, पावर को। In the eleventh year he defeated a confederacy of southern powers. The confederacy of the southern powers consisted of Cholas, Pandyas and the Satpuriyas and the Kerala Putras of the Tamraparnis. He secured large amount of jewels, pearls and the precious stones as a symbol of allegiance. तो जब Kharavela उनको उन पे अटैक किया, अटैक करके वहाँ से बहुत सारे वेल्थ, बहुत सारे स्टोन, बहुत सारे प्रेशियस स्टोन, सिंबल्स, अलेजेंस सब लेके चले आए थे इधर। तो नेक्स्ट क्या है आप लोग का campaign against Brihaspati Mitra. In the twelfth regnal year Kharavela led campaign against Brihaspati Mitra, the Shunga ruler of the Magadha with vast army. The Brihaspati Mitra जो थे वो क्या थे, एक मगध, अ, अ, के, अ, शुंग रूलर थे, तो उन पे उन्होंने भी अटैक किया था। He inflicted a crushing defeat on Magadhan king hard and also on the ruler of Anga. तो उनको क्या किया था, मतलब, अ, डिफीट किए थे मगध, मगधन के किंग को, जो क्या है अंग के भी रूलर थे उस टाइम पे। अभी हम लोग देखेंगे in the thirteen year of his reign Kharavela probably gave up military activities and turned his attention toward religious pursuit. जब थर्टीन ईयर हो गया उनको रूल का, उन्होंने क्या किया, रिलीजियस पे उन्होंने ध्यान दिया। He built 117 caves at the Kumari Parvata, Udayagiri बोला जाता है। मैंने आपको इसके पहले वीडियो में उदयगिरी का होल डिटेल्स वीडियो के माध्यम से बताया है, तो आप लोग देख लीजिएगा। For Jain monks, monks of other religion, seers and arhats. सवाल आपको पूछा जा सकता है जो उदयगिरी का केव है तो उसको, अ, Kharavela किंग कब बनाए थे, उसको बनाए थे कब, अ, मतलब थर्टीन रेगनाल ईयर में उन्होंने बनाया था। तो this was his noble service render to the Jain and other monks. तो जैन के लिए और अदर मंक्स के लिए बताया गया था। He revived the art and architecture of ancient Kalinga, Mukhya Kala, which was going to be extinguished. तो जो खत्म होने जाता था एंशिएंट कलिंगा का आर्ट एंड आर्किटेक्चर, उसको पहले बार रिवाइव किया था किसने, Kharavela ने। In different caves of Udayagiri and Khandagiri the images of Jain Tirthankar, trees, creepers, images of royal servants were built by him in that year. उस टाइम में उन्होंने बहुत उदयगिरी में, खंडगिरी में उन्होंने इमेजेस जैन तीर्थंकर और ट्रीज, क्रीपर सब बनाया था उस टाइम पे। तो हम नेक्स्ट देखेंगे क्या है, इसको थोड़ा देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है establishment of Chedi rule in Kalinga 73 BC में होता है। Birth of Kharavela 64 BC में आता है। कोरोनेशन कब करते हैं? 40 बीसी में। Rule as her heir apparent 49 to 40 BC तक उनका क्या होता है, रूलिंग रहता है। ये हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन के कुछ हिस्से हैं, तो इससे हम लोग को बहुत सारे डिसिफर किया गया। इससे हम पता चलता है कि उनका जो रेगनल में कौन से कौन से सब कहानी बने थे और कौन से कौन से उन्होंने एक्सपीडिशन किया था। अभी हम लोग देखेंगे थोड़ा जो टाइमलाइन होता है, तो टाइमलाइन क्या मतलब कौन से कौन से टाइम टाइमलाइन होता है, उड़ीसा टाइमलाइन टाइमलाइन जो है देखते हैं। This is also most important, आप लोग याद रख पाएंगे। थर्टी बीसी में क्या होता है, Mahapadma Nanda conquers of Kalinga. Mahapadma Nanda क्या करते हैं, कलिंग को कंक्वर करते हैं। टू सिक्सटी वन बीसी में अशोक कंक्वर करते हैं, हमको पता है कलिंग वार होता है। वन सेवेंटी बीसी में कोरोनेशन ऑफ Kharavela, Kharavela का कोरोनेशन होता है। सिक्स हंड्रेड सी में शशांक का इन्वर्ट कलिंग, शशांक क्या करते हैं, कलिंग को इन्वर्ट करते हैं। Six thirty thirty nine A D में क्या होता है, ह्वेनसांग विजिट करते हैं उड़िया मैंने उड़ीसा को। तो एटीन एटी फाइव सी में क्या होता है, Janmejaya one establish Somavanshi dynasty, Somavanshi dynasty establish होता है। ग्यारह सौ पैंतीस एडी में क्या होता है, Anantavarman Chodaganga shift his capital to Cuttack, वो क्या करता है, कटक को अपना कैपिटल शिफ्ट कर लेते हैं। बारह सौ पैंतालीस एडी में क्या होता है, Narasimha one builds the Konark temple, Konark temple बनाते हैं। बारह सौ अठहत्तर में क्या होता है, queen Chandrika builds the Ananta Vasudeva temple. तो दोस्तों मैंने आपको वो जो इन्फॉर्मेशन दिया है, this is also helpful for the all examinations, SSB and other civil service examinations, OPSC, UPSC. So thankful everyone. Please like, share and subscribe for more videos related to the history, polity and the economics of the Indian society. Thank you.